किचन के काम हो या घर के साफ़ सफाई के काम हो, कभी ख़त्म नहीं होते, कुछ ना कुछ लगा ही रहता है। अगर उसे थोड़े से हम टिप्स एंड ट्रिक के थ्रू करें तो हमारे काम आसान हो सकते हैं। आज मैं उसी तरीके से चार टिप्स लेके आई हूँ। पसंद है तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर ज़रूर करिएगा। तो सबसे पहला है देखिए चटनी बनाने को लेकर। तो देखिए धनिया के पत्ते की चटनी जब भी हम बनाते हैं ना तो दो प्रॉब्लम आती है। एक तो चटनी का कलर चेंज हो जाता है और दूसरा चटनी जो हमारी पतली बनती है थोड़ी सी गाढ़ी नहीं बनती है। जैसे हम चटनी थाली में डालते हैं तो पानी अलग हो जाता है, चटनी अलग हो जाता है। तो उसके लिए मैं आपको दो टिप्स बताऊंगी। तो यहाँ पर जैसे आप चटनी बनाते हैं, जो भी टमाटर हो, धनिया, लहसुन, अदरक, मिर्ची, जो भी मसाले ऐड करते हैं, सारी चीज़ें डाल दीजिए। और इसे डालने के बाद आपको डाल लेना है नमक। नमक अपने स्वाद अनुसार ऐड कीजिएगा। अभी कच्ची कैरी भी आ रही तो वो भी आप ऐड कर सकते हैं। अब इसमें डालेंगे दो चीज़ें। तो पहला है बर्फ़, जिससे आपका कलर चेंज नहीं होगा, बहुत ही अच्छा हरा रंग आएगा। और आप चाहें तो यहाँ पे ठंडा पानी भी ले सकते हैं। अब इसमें दूसरी चीज़ डालेंगे आलू भुजिया। आप कोई भी गाठिया, फाफड़ा जो भी आपके पास हो बेसन की, वो भी आप ले सकते हैं, मूंगफली भी ले सकते हैं। इससे हमारी चटनी बहुत ज़्यादा ठीक बनेगी, अच्छी बनेगी। अगर पानी ज़्यादा भी पड़ जाता है तो आप ये चीज़ें डालेंगे तो चटनी बहुत ही अच्छी बनेगी। और आप देख सकते हैं चटनी हमारी बहुत ही अच्छी बनी है, गाढ़ा भी बना है, कलर भी बहुत प्यारा आया है। छोटा सा टिप्स है, इसे अपना के देखिएगा, पसंद आए तो शेयर ज़रूर करिए। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला टिप्स है। देखिए इस तरीके का लिक्विड डिशवॉश हो, हैंड वॉश हो, या हम कुछ भी इस तरीके का लिक्विड जो हम किचन में यूज़ करते हैं ना, तो हम क्या करते हैं, डायरेक्ट यूज़ करते हैं। ये बहुत ज़्यादा गाढ़ा होता है। अगर इसे हम एक बार में यूज़ करेंगे ढेर सारा, एक ड्रॉप भी गिराएंगे तो हमें बर्तन काफ़ी धुल सकते हैं। इसमें जब भी आप इसे यूज़ करें तो इसमें थोड़ा सा पानी मिक्स करें। वैसे मैं हैंड वॉश में यूज़ करती हूँ तो उसमें थोड़ा पानी पहले मिक्स कर देती हूँ और उसके बाद ही यूज़ करते हैं, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा थिक होता है और एक बार में जहाँ हम कहीं भी थोड़ा सा यूज़ करना हो, अगर ज़्यादा निकल जाए तो पूरा वेस्ट हो जाता है। तो यहाँ पर आपको पानी जितना है लिक्विड उतना ही आपको पानी मिक्स कर लेना है। तो देखिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा था तो मैंने इसे थोड़ा, तो इसमें पानी थोड़ा ही मिलाइएगा, थोड़ा सा सेक कर देंगे। और ये देखिए हमारा जो लिक्विड डिशवॉश है लंबे टाइम तक चलेगा, ख़त्म जल्दी नहीं होगा। बहुत छोटा छोटा टिप्स है, इसे अपना के देखिएगा, आपके काम बहुत ही आसान होंगे, पैसे भी बचेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला टिप्स है। देखिए किचन स्लैब के ऊपर ना, किचन स्लैब के ऊपर हम अपना सारा काम ख़त्म करते हैं। सुबह से लेके शाम तक हम किचन में ही रहते हैं, स्लैब के ऊपर पूरा यूज़ करते हैं। कभी-कभी स्लैब के ऊपर ना वाइट कलर के दाग धब्बे रह जाते हैं, वो पानी के दाग होते हैं। कभी-कभी पानी हार्ड वाटर जो होते हैं ना, उसके दाग धब्बे रह जाते हैं। ये वो जगह है जहाँ मैं घड़ा रखती हूँ, उसके नीचे भी सफ़ेद सफ़ेद से दाग रह जाते हैं। एक ही जगह पर पानी गिरता है तो उसके दाग हो जाते हैं। तो उसके लिए बढ़िया सा टिप्स बता रही हूँ। जहाँ भी अगर आपके किचन में कहीं भी दाग धब्बे स्लैब के ऊपर, तो एक चीज़ लगाइएगा और इंस्टेंट तरीका देखिएगा, एकदम अच्छे से क्लीन हो जाएगा। आपको ले लेना है शेविंग क्रीम।
अब देखिए सेविंग क्रीम आपको पूरे किचन में नहीं लगाना है, जहाँ दाग है वहीं लगाइएगा और लगाने के बाद आपको पाँच से छः मिनट के लिए छोड़ देना है और कोई भी कपड़ा ले लीजिए और इसके ऊपर रब कर दीजिए। जहाँ दाग लगा वहीं पर आपको रगड़ना है बस इस तरीके से। और उसके बाद कपड़े को वापस गीला करके निचोड़ के अच्छे से दो से तीन बार आपको पोंछ लेना है। आप रिजल्ट तुरंत देखेंगे। वैसे मेरे जो स्लैब है वहाँ पे दाग नहीं है, मैंने आपको करके दिखाया है। अगर दाग धब्बा हो तो आप इसे ट्राई ज़रूर करिएगा, फिर मुझे कमेंट करके बताइएगा कि मैंने आपको टिप्स सही बताई थी नहीं। और साथ ही आप मुझे कमेंट करके ये भी बताइएगा कि आप इस वीडियो को कौन से सिटी से देख रहे हैं, कहाँ से देख रहे हैं, किस गाँव से देख रहे हैं, ताकि मैं आपको thank you बोल सकूँ। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला टिप्स भी बहुत हेल्दी है, क्योंकि हम बच्चों के लिए होममेड मेयोनीज़ बनाने वाले हैं, एकदम हेल्दी तरीका। तो इस हेल्दी से डिप को बनाने के लिए मैंने ले लिया भीगे हुए काजू, साथ में लहसुन ले लिया है, काली मिर्ची ले लिया है और आप काजू की जगह बादाम भी ले सकते हैं। अब थोड़ा सा पानी डालेंगे, आप चाहे तो दूध भी ले सकते हैं यहाँ पर। और साथ में हम डाल देंगे थोड़ा सा चीज़ क्यूब। तो मैंने पूरा नहीं लिया, आधा लिया है और इसे आप तुरंत बनाइए और तुरंत खाइए। अब देखिए मैंने इसे पीस लिया है, बढ़िया सा डिप बन के तैयार हो गया। अब इसमें थोड़ा नमक डालेंगे, क्योंकि नमक इसमें नहीं डाला है, चीज़ में थोड़ा सा नमक रहता है, सॉल्टी रहता है, तो नमक थोड़ा सा डालिएगा। आप चाहें तो इसमें थोड़ी सी चीनी भी ऐड कर सकते हैं। बढ़िया सा ये हमारा डिप बन के तैयार हो गया है। बच्चों को मेयोनीज़ खाना बहुत पसंद होता है, ये वाले डिप ज़रूर ट्राई करिएगा। सुपर डुपर हेल्दी है, फ्रिज में रख के आप दो से तीन दिन तक खा सकते हैं, लेकिन इंस्टेंट तरीका बनाइए और तुरंत खाइए। और आप चाहें तो इसमें फ्लेवर भी ऐड कर सकते हैं, जैसे इसमें मैंने थोड़ा सा स्वीट कॉर्न डाल दिया, चिली फ्लेक्स डाल दीजिए, ओरिगानो डाल दीजिए, जो भी आपको पसंद हो। तो ये सारे टिप्स थे आज के। प्लीज़ पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और मुझे कमेंट करके ये भी बताइएगा कि इनमें से कौन सी टिप्स आपको सबसे अच्छी लगी। मैं आपसे फिर मिलूंगी। Bye bye, thank you.